जय हिंद स्टूडेंट्स, आज हम लोग पोयम पढ़ेंगे The Laburnum Top. सबसे पहले लेबरनम के बारे में ही जानते हैं। ये सामने आप स्लाइड में देख रहे हैं लेबरनम, जिसे आम बोलचाल की भाषा में अमलतास कहा जाता है। अप्रैल मई में यह लेबरनम खासकर हमारे इंडिया में येलो फ्लावर्स के लंबे लंबे गुच्छों से भर जाता है। इसकी हाइट ज़्यादा नहीं होती है। ऐसा कहा जाता है कि फूल खिलने के 45 डेज बाद बारिश होती है, इसलिए गोल्डन शावर ट्री या इंडियन रेन इंडिकेटर भी लेबरनम को कहा जाता है। इसके लगभग सभी पार्ट्स पॉइजनस होते हैं। इसकी बार्क यानी इसकी छाल, रूट, लीव्स और ख़ासकर इसके बीज यानी सीड्स। पोएम स्टार्ट करने से पहले हम पोएम The Laburnum Top की थीम को भी समझ लेते हैं। बहुत ही छोटी पोएम है लेकिन बहुत ही ब्यूटीफुल और मीनिंगफुल पोएम है। Laburnum Top पोएम में एक ट्री है लेबरनम और एक बर्ड है गोल्डफिंच, जो आप स्लाइड में देख रहे हैं। Laburnum Top ट्री, उसके फ्लावर्स भी येलो कलर के हैं और लीव्स भी येलो कलर की हैं। वैसे तो पत्तियां येलो नहीं होती हैं, लेकिन ऑटम सीजन है, सीज़न है, पतझड़ का मौसम है, तो पत्तियां भी पीली हो गई हैं। पेड़ बिल्कुल शांत है, जो पेड़ की टहनियाँ हैं उनमें कोई मूवमेंट नहीं है, यानी स्टिल है, कोई आवाज़ नहीं आ रही है, बिल्कुल साइलेंस is everywhere और क्वाइटनेस है, बिल्कुल शांति है, खामोशी है। जो लेबरनम ट्री है ऐसा लग रहा है जैसे वहाँ पर एक, जैसे किसी की डेथ होने के बाद में जो स्टिलनेस रहती है, जो साइलेंस रहता है, जो क्वाइटनेस रहती है, ऐसा लगता है कि Laburnum Top के आसपास भी वही पूरा एटमॉस्फेयर है। और तभी वहाँ पर goldfinch bird, ये एक येलो कलर की बर्ड है जो कि आप स्लाइड में देख रहे हैं, उसके, उसका, अ, Laburnum Top ट्री पर एक नेस्ट है जिसमें उसके छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो उनको दाना खिलाने के लिए आती है। As soon as she enters there, वो बच्चे उसकी आहट पाकर चिरप करने लगते हैं, चहचहाने लगते हैं और अपने पंखों को, जो उसके छोटे-छोटे पंख हैं उनके, उनको, अ, फड़फड़ाने लगते हैं। पेड़ की पत्तियों में भी मूवमेंट होने लगता है और जो goldfinch bird है एकदम से पूरे एटमॉस्फेयर को ट्रांसफॉर्म कर देती है, बदल देती है। जहाँ पर अभी बिल्कुल डेथ लाइक स्टिलनेस थी, कोई मूवमेंट नहीं था, जहाँ पर कोई साउंड नहीं थी, वहाँ पर पेड़ों की पत्तियों में मूवमेंट होने लगता है और बच्चों के चहचहाने की आवाज़ आने लगती है। पोएट इस पोएम के द्वारा ये बताना चाहता है कि जो goldfinch bird है वो एक जो डेथ लाइक एटमॉस्फेयर है उसको तोड़ देती है। और दूसरे शब्दों में कहें कि it is the attitude of a person towards life that makes life meaningful and worth living. ये एटीट्यूड ही है एक व्यक्ति का जो ज़िंदगी को चाहे तो मीनिंगलेस बना ले और चाहे मीनिंगफुल बना ले। अपने एटीट्यूड से ही वो एटमॉस्फेयर को ट्रांसफॉर्म कर सकता है। अब हम लोग थोड़ा सा पोएट के बारे में भी जान लेते हैं। Ted Hughes, जो कि The Laburnum Top पोएम के पोएट हैं, was an English poet, translator and children's writer, यानी बाल साहित्य इन्होंने लिखा है। In the poem The Laburnum Top, Ted Hughes presents theme of autumnal change, कि जब ऑटम आता है तो किस तरह से एटमॉस्फेयर चेंज हो जाता है, लेकिन इस चेंज एटमॉस्फेयर में भी वो एटीट्यूड चेंज करने का इंस्पिरेशन देते हैं। कैसे? मदरहुड, आप जान ही चुके हैं कि पोएम में goldfinch bird अपने मदरहुड से पूरे एटमॉस्फेयर को चेंज कर देती है। पोएट ये भी बताना चाहते हैं कि जो नेचुरल ब्यूटी है वो भी ट्रांजिएंट है, क्षणिक है। जब स्प्रिंग आता है तो पूरा का पूरा जो नेचुरल सिनारियो है लुक्स वेरी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर दिखता है, लेकिन ऑटम के आने पर नेचुरल ब्यूटी धीरे-धीरे ख़त्म होने लगती है। रेजोनेंस ऑफ लाइफ, जो उनकी ये पोयम है वो ये बताती कि जीवन की रेजोनेंस गूंज कहाँ तक है, ज़िंदगी कहाँ तक है। इसलिए इंसान को, जो व्यक्ति है, उसको अपने एटीट्यूड को बदल लेना चाहिए ताकि उसका जीवन मीनिंगफुल और वर्थ लिविंग रहे। So first recite the poem ताकि आपको सही सही प्रोनाउंसिएशन भी आ सके। पोएम में टोटल तीन स्टेंजाज हैं और फिफ्टीन लाइंस हैं, लेकिन बहुत ही डीप मीनिंग वाली पोएम है, इसलिए हमको लाइन बाय लाइन इसको समझना बहुत ज़रूरी है। Let's start. The laburnum top is silent, quite still in the afternoon yellow September sunlight. A few leaves yellowing, all its seeds fallen. एक बार आप मेरे साथ पढ़ें। The laburnum top is silent, quite still in the afternoon yellow September sunlight. A few leaves yellowing, all its seeds fallen.
अब हम लोग लाइन बाय लाइन मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी इसको। The laburnum top, laburnum आप लोग जान ही चुके हैं, अमलतास का पेड़ जो कि येलो जिसके फ्लावर्स होते हैं। इस साइलेंट, साइलेंट यानी कोई आवाज़ नहीं, क्वाइट स्टिल, स्टिल यानी कोई मूवमेंट भी नहीं है, विदाउट मूवमेंट यानी उसकी पत्तियाँ और फूल बिल्कुल भी नहीं हिल रहे हैं। एक ये लेबरनम का ट्री है। In the afternoon yellow, time क्या है, समय क्या है, afternoon. Yellow September sunlight, month September है और जो सनलाइट है, जो उसका शेड है, दैट इज ऑल्सो येलो, यानी लेबरनम की जो फ्लावर्स हैं दे आर येलो और जो, अ, लाइट है वो भी येलो है। अ फ्यू लीव्स येलोइंग, और इस लेबरनम ट्री की कुछ लीव्स, लीव्स किससे बना है, लीफ से, लीफ यानी पत्ती और इसका प्लूरल एफ हटा दें और वी ई एस लगा दें, लीव्स। और कुछ लीव्स भी येलोइंग यानी प्रोसेस में है, पीली होती जा रही हैं। क्यों? क्योंकि जो सितंबर मंथ है वो ऑटम सीजन है, वहाँ पर ऑटम सीजन चल रहा है और ऑटम में क्या होता है, जो लीव्स होती हैं वो पीली हो जाती हैं और पीली होने के बाद में वो गिर जाती हैं। सो दैट्स वाई जो लीव्स का कलर भी yellow. All its seeds fallen, और जो उसके सारे सीड्स हैं, जो फल थे वो सीड में कन्वर्ट हो गए, बीज बन गए और वो भी गिर गए हैं। ये इसका वर्ड बाय वर्ड मीनिंग है। अब हम इसका एक्सटेंडेड मीनिंग समझते हैं। जो पोएट हैं वो ये कहते हैं कि he saw a laburnum tree with the yellow flowers, कि एक बार उन्होंने एक लेबरनम ट्री को, और उसके फ्लावर्स तो येलो होते ही हैं। The tree is still and looks dead like in the day time. जो ट्री है वो कैसा है, ये लेबरनम ट्री बिल्कुल स्टिल, कोई मूवमेंट नहीं है, उसकी पत्तियों में कोई मूवमेंट नहीं है, ना हवा नहीं चल रही है, और ऐसा लग रहा है कि वहाँ पर डेड लाइक जो स्टिलनेस, खामोशी, एक मौत जैसा सन्नाटा उस पेड़ पर छाया हुआ है। Even the sunlight is also yellow, और जो सनलाइट है वो भी येलो है। As it is the time of the autumn, the leaves of the trees have turned yellow, और जो उसकी लीव्स भी हैं, क्योंकि ऑटम का टाइम है तो वो भी पीली पड़ गई हैं, और जो सीड्स हैं वो क्या हो गए हैं, हैव फॉलन ऑफ इट, उससे गिर गए हैं। पूरे तीन लाइन का जो स्टैंजा है इसमें जो पोएट हैं वो येलो कलर को रिपीटेडली यूज़ करते हैं। जो फ्लावर्स हैं they are yellow, the leaves have also turn yellow due to autumn season, पत्तियां भी पीली हो गई हैं और सनलाइट भी येलो है। तो जो यह येलो कलर है, yellow colour symbolises the beauty of that scene, उस सीन की सुंदरता को ये येलो कलर बता रहा है।
और जो ये पत्तियाँ हैं येलो कलर की, जो फ्लावर्स हैं, वो तो येलो कलर वहाँ पर ब्यूटी को दिखला रहा है, लेकिन जो लीव्स हैं वो जो येलो टर्न हो गई हैं वो डेथ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, क्योंकि जो पत्तियों का हरा रंग था वो लाइफ का प्रतीक था और येलो यानी अब वो लेबरनम ट्री से अलग होने वाली हैं तो वो डेथ को सिंबलाइज कर रही हैं। एज वेल एज साइलेंस, और जहाँ डेथ होती है वहाँ पर साइलेंस यानी सन्नाटा, खामोशी होती है। और डे टाइम है, जबकि पेड़ में कोई की जो पत्तियाँ हैं, ब्रांचेज, उनमें कोई मोशन नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर ना तो बारिश हो रही है और ना हवा हो रही, हवा चल रही है। So in the whole stanza the poet is trying to describe the miserable condition of the laburnum tree which is silent and dying. बड़ी ही दयनीय स्थिति है जो कि लेबरनम ट्री की, क्योंकि वहाँ पे साइलेंस है और ऐसा लग रहा है कि जो ये ट्री है इसकी ज़िंदगी भी ख़त्म होने वाली है। Actually the laburnum tree symbolizes the pattern of our life in general. जो पोएट है वो लेबरनम ट्री के द्वारा हमें अपनी ज़िंदगी का पैटर्न बता रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी कैसी होती है, जैसा कि लेबरनम ट्री है, usually dull and inanimate and lonely, कि सामान्यतया एक इंसान की ज़िंदगी कैसी होती है, डल, उदासीन, उसमें कुछ भी ऐसा कि कुछ भी ऑप्टिमिस्टिक नहीं रहता है, और इनएनिमेट, कोई भी ज़िंदगी के प्रति उत्साह, और लोनली, अकेलापन रहता है। तो जो यह फर्स्ट स्टैंजा है ये इसके द्वारा पोएट हमारी ज़िंदगी यानी जो ह्यूमन लाइफ को बतलाने जा रहे हैं। और यहाँ पर जो Laburnum Top है उसको पर्सोनिफाई किया है, उसका मानवीकरण किया गया है। कोई भी पेड़ जिस तरीके से उन्होंने बतलाया है, कभी भी पेड़ ऐसा नहीं होता कि वहाँ पे आ, कि वो अपनी अंतिम साँसें गिन रहा है या ऐसा, लेकिन Laburnum Top के माध्यम से जो पोएट हैं उन्होंने लेबरनम ट्री को पर्सोनिफाई किया है। ये एक पोइटिक डिवाइस है जिसको हम आगे पढ़ेंगे। और अब सेकंड स्टेंजा, इसको भी मैं पहले पढ़ती हूँ, आप एक एक वर्ड को मेरे साथ दोहराइए ताकि आपको उसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन आ सके। जो ये सेकंड स्टेंजा है इसमें नौ लाइन है और ये जो मेन एक्टिविटी, पूरी पोएम की जो मेन एक्टिविटी है वो इसी स्टेंजा में होती है। Line number four, till the goldfinch comes with a twitching chirrup, a suddenness, a startlement at a branch end, then sleek as a lizard and alert and abrupt, she enters the thickness. हम लोग अभी इन्हीं चार लाइंस को समझेंगे। एक बार और मैं पढ़ती हूँ, अब आप मेरे साथ पढ़ें।
Till the goldfinch comes with a twitching chirrup, a suddenness, a startlement at a branch end, then sleek as a lizard and alert and abrupt, she enters the thickness. और अब इसके अर्थ को समझते हैं। टिल द गोल्डफिंच कम्स, और जो फर्स्ट स्टैंजा का जो एटमॉस्फेयर था वो कैसा था? वहाँ पर इतना ज़्यादा क्वाइटनेस थी, silence was everywhere around the tree, पेड़ों के चारों तरफ बिल्कुल सन्नाटा था। ऐसा लग रहा था जैसे डेथ लाइक एटमॉस्फेयर, बिल्कुल मौत जैसा सन्नाटा था। ये कब तक रहता है? जब तक कि goldfinch bird नहीं आती है। जैसे ही goldfinch bird वहाँ पर आती है, द होल एटमॉस्फेयर चेंजेस, पूरा का पूरा जो एटमॉस्फेयर है वो चेंज हो जाता है। और जो goldfinch bird होती है मेक्स इट अलाइव, पूरे वातावरण को जिंदा कर देती है। कैसे जिंदा करती है? With a twitching chirrup. Twitching का मतलब होता है एकदम से फड़कना जिसको बोलते हैं, जो involuntary action of the body, body का अचानक से फड़क जाना, घूम जाना। और चिरप का मतलब चहचहाना, चिरपिंग साउंड, जो चिड़िया की आवाज़ होती है ना चहचहाने की, वो। तो जैसे ही वो आती है तो वो कैसे आती है? फड़कती हुई, चहकती हुई आती है। A suddenness, a startlement at a branch end, और वो ब्रांच एंड यानी ब्रांच यानी टहनी के किनारे पर सडननेस, अचानक से, स्टार्टलमेंट, स्टार्टल का मतलब होता है एकदम से, अचानक से, स्टार्टलमेंट है ना आश्चर्य से, अमेजमेंट से, तो वो आती है। और उसके आने से क्या होता है कि जो पूरा का पूरा जो डेथ लाइक सीन होता है वो बदल जाता है। क्यों बदल जाता है? क्योंकि जो पेड़ के अंदर उसके, उसका नेस्ट है और नेस्ट में उसके जो चिक्स हैं वो they were waiting for their mother, और इसलिए वो जब आती है तो एक चिर्पिंग साउंड के साथ में एंटर होती है। इसके बाद में लाइन सिक्स एंड सेवन कैसे आती है? Then sleek as a lizard and alert and abrupt she enters the thickness. She किसके लिए आया है? शी आया है goldfinch bird के लिए। स्लीक, स्लीक का मतलब स्मूथ, चिकना, आकर्षक, चिकनी सतह वाला, स्मूथ शेप। जैसे लिजर्ड है ना छिपकली, लिजर्ड कैसी होती है, उसकी जो स्किन कैसी होती है, स्मूथ, चिकनी। अलर्ट, अलर्ट का मतलब वॉचफुल, सतर्क, कॉशियस, विजिलेंट।
जैसे कि अलर्ट देते हैं ना, अलर्ट का मतलब बारिश की चेतावनी देते हैं, कहीं पर भूकंप की चेतावनी आ जाती है। आजकल कोरोना का अलर्ट आता है कि अब सेकेंड वेव निकल गई, अब थर्ड वेव आने वाली है। तो ये अलर्ट यानी वॉचफुल होना, सतर्क होना, विजिलेंट यानी चेतावनी। एब्रप्ट, एब्रप्ट का मतलब अप्रत्याशित, आकस्मिक, सडन, इंग्लिश में बोलते हैं उसको सडन या अनएक्सपेक्टेड। और थिकनेस, थिकनेस का मतलब होता है, थिक का मतलब मोटा होता है, लेकिन अब पेड़ का मोटा नहीं, पेड़ की यहाँ पर सघनता, कितना घना है, तो ये इसके मीनिंग हो गए। अब हम इसका अर्थ समझते हैं। अब जो पोएट है, पोएट गोल्ड फिंच के जो मूवमेंट को, कि वो कैसे पेड़ के अंदर आती है, वो किससे कंपेयर कर रहा है, लिजर्ड से कंपेयर, छिपकली से कंपेयर कर रहा है कि जो goldfinch bird है वो कैसी है, अलर्ट है। अलर्ट का मतलब बिल्कुल सतर्क होके आती है, वॉचफुल होके आती है। एब्रप्ट, एब्रप्ट का मतलब बिना किसी के पूर्व, मतलब बिना किसी के सोचे हुए अप्रत्याशित रूप से वो लेबनम ट्री पर आती है। एंड स्लीक, और वो कैसी है, स्मूथ है, उसकी जो स्किन है वो कैसी है, स्मूथ है। तो जो अलर्ट एंड एब्रप्ट, क्यों अलर्ट और एब्रप्ट क्यों है वो, इसलिए है, वॉचफुल क्यों है, ताकि कोई भी वहाँ पर जब वो एंटर होती है तो कोई भी उसका दुश्मन यानी जो उसको नुकसान पहुँचा सके वो वहाँ पर ना हो, इसलिए वो चुपचाप जो लेबनम ट्री के अंदर एंटर होती है। No predator can come to know that her babies are housed in the nest, ताकि किसी भी दुश्मन जैसे बिल्लियाँ होती हैं या कोई और भी उसके चिक्स को नुकसान पहुंचाए तो ये चिक्स पता ना चल पाए किसी को कि उसके जो बेबीज़ हैं, उसके जो चिक्स हैं वो वहाँ पर नेस्ट में हैं। She enters the foliage like a lizard, वो एक छिपकली की तरह बिल्कुल स्मूथली, बिल्कुल चुपचाप धीरे से, वॉचफुल, बहुत ही सतर्कता से और अलर्ट होकर, एब्रप्टली, एब्रप्टली यानी बिल्कुल अप्रत्याशित रूप से, यानी कोई उसका पूर्वाना, पूर्वानुमान ना लगा पाए, इस तरह से वो Laburnum Top के अंदर एंटर होती है। सो दिस स्टेंजा जो दीज लाइंस हैं, ये क्या मूवमेंट ऑफ द बर्ड को बतलाती हैं कि उस बर्ड का मूवमेंट कैसा है, और मूवमेंट के साथ में ये भी बतलाती हैं कि जो बर्ड है वो अपने नेस्ट को भी पता नहीं लगना चाहती कि उसके बेबीज़ कहाँ बैठे हुए हैं, उसके चिक्स कहाँ बैठे हुए हैं।
Above all the bird is a symbol of motherhood. जो ये बर्ड है वो माँ का सिंबल है, है ना। जो यदि ह्यूमन लाइफ में भी देखें तो माँ ऐसी ही होती है। The thoughts of her nestling are there in his mind even if it is away from the tree in search of food. कि वो हर हाल में अपने बच्चों को बचाने के लिए चुपचाप से उस जो लैबर्नम ट्री की थिकनेस में जहाँ पर कि उसका नेस्ट है वहाँ पर एंटर होती है। She enters the thickness. She हम लोग जान चुके हैं, शी है goldfinch bird के लिए। वो थिकनेस, थिकनेस है ना सघनता, जहाँ पर कि लैबनम ट्री डेंस है, जहाँ पर कि वो घना है, वहाँ पर वो एंटर करती है। And a machine starts up of chitterings and tremor of wings and trillings. The whole tree trembles and thrills. It is the engine of her family. एक बार फिर से मैं बोलूँ, आप मेरे साथ पढ़ें। And a machine starts up of chitterings and a tremor of wings and trillings. The whole tree trembles and thrills. It is the engine of her family. अब इसको एक्सप्लेन करती हूँ मैं वर्ड बाय वर्ड। एक्सप्लेन करने से पहले मीनिंग को समझ लेते हैं। एंड ए मशीन, मशीन हम लोग सभी जानते हैं, कोई भी मशीन, स्टार्टअप शुरू होना। ऑफ चिटरिंग्स, चिटरिंग का मतलब sound made by baby birds, यानी जो, अम, बर्ड यानी चिड़ियों के बच्चे होते हैं, चींची चींची की आवाज़ करते हैं, that is chitterings. Tremor, tremor का मतलब शेक करना, हिलना। ऑफ विंग्स, विंग्स यानी पंख। ट्रिलिंग्स, ट्रिलिंग्स का मतलब होता है to sing a series of quickly repeated high note, यानी बहुत जोर जोर से आवाज़ निकालना। ट्रेम्बल का मतलब शेक करना, कांपना। ट्रेम्बल्स एंड थ्रिल्स यानी जोर जोर से हिलना। And engine of her family, engine of her family यानी परिवार का इंजन, जो परिवार को चलाए। तो यहाँ पर परिवार को कौन चला रहा है? The goldfinch. तो अब हम लोग इसका word by word, line by line इसको मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। She enters the thickness, जैसे ही शी यानी goldfinch bird थिकनेस में, यानी जहाँ पर पेड़ काफ़ी डेंस है, जो लैबनम ट्री है जहाँ पर काफ़ी घना है, जैसे ही वो अंदर जाती है और मशीन स्टार्ट्स अप, तो क्या होता है, एक मशीन जैसे शुरू हो गई हो, जैसे मशीन स्टार्ट होती है तो एक आवाज़ आने लगती है, तो एक तरह की आवाज़ आने लगती है। कैसे कि जो machine, the image of the machine here refers to the young ones of the bird. जो बर्ड है, जो गोल्ड फिंच है, उसके जो नन्हे नन्हे चूजे हैं, चिक्स हैं, जो उसके बेबी बर्ड्स हैं उनको मशीन के आ, की तरह यहाँ पर पोएट ने इमेजिन किया है। कैसे? A machine makes a lot of noise when it starts. जब मशीन को चालू करते हैं तो उसमें से आवाज़ आती है। कोई भी मशीन हो, चाहे सिलाई मशीन हो या आपकी जेट मशीन हो या कुछ भी हो, जब भी उसको स्टार्ट किया जाता है तो that machine makes a lot of noise. Similarly when the young birds see their mother they start chirping like a machine. तो जैसे ही जब वो मदर बर्ड आती है तो जो चिक्स थे वो उसको देखते ही साथ में वो चर्पिंग करने लगते हैं, चहचहाने लगते हैं like a machine. Fluttering their wings fastly in joy. और जो उनके छोटे छोटे जो सॉफ्ट जो बहुत ही जेंटल उनके विंग्स हैं उनको फ्लैटर करने लगते हैं, उनको शेक करने लगते हैं। कैसे कैसे करने लगते हैं? खुशी के मारे, in joy. Their mother has come with food. क्यों? क्योंकि now their mother has come with food. They were hungry as well as sad being far from their mother. क्योंकि जो चिक्स हैं वो एक तो भूखे भी थे, दे वर हंग्री, और काफ़ी दुखी भी थे because their mother was not there. तो जैसे ही as they saw their mother, जैसे ही वो अपनी मदर को उन्होंने देखा तो क्या करते हैं, वो chittering करने लगते हैं, वो आ, जो एक तरह की चींची की आवाज़ निकालने लगते हैं। और उनके जो विंग्स हैं जो अभी बिल्कुल सॉफ्ट हैं, जो छोटे हैं, उनको ट्रेमर यानी उनको शेक करने लगते हैं। एंड ट्रिलिंग्स, और क्या करने लगते हैं, एक अलग सी आवाज़ में आवाज़ निकालने लगते हैं। The whole tree trembles and thrills. और इन सबसे जो पूरा का पूरा जो वो लेबरनम ट्री है, ट्रेम्बल्स एंड thrills, वो बहुत तेज़ी से हिलने लगता है, बहुत तेज़ी से उसमें जो अभी तक जो साइलेंट था, अभी तक जो वहाँ पर क्वाइटनेस थी, अभी तक जो वहाँ पर स्टिलनेस थी, अब वो स्टिलनेस दूर हो जाती है और पूरा का पूरा जो लेबरनम ट्री है वो बहुत तेज़ी से उसमें मूवमेंट होने लगता है। It is the engine of her family. ये engine of her family कौन है? ये बर्ड है, जो goldfinch bird है, वो अपनी फैमिली की उसको इंजन से पोएट ने कंपेयर किया है। क्यों कंपेयर किया है? क्योंकि वो अपनी इस मशीन को स्टार्ट करने के लिए वो फीड करती है। जैसे इंजन मशीन गाड़ी किससे चलती है? इंजन से चलती है। तो जो वो चिक्स थे उनको फीड करती है। So the goldfinch bird is like engine.
पोएट ने goldfinch bird को engine of her family कहा है। क्यों कहा है? Just as the engine starts up the machine, her arrival in the nest has suddenly started up the silent machine. Silent machine यानी नेस्ट। जिस तरह से एक इंजन एक मशीन को स्टार्ट करता है, वैसे ही जैसे ही goldfinch bird Laburnum tree पर आती है तो उसके अराइवल से ही जो नेस्ट है उसमें चिक्स वो चर्पिंग करने लगते हैं और अपने विंग्स को फ्लैटर करने लगते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कि मशीन स्टार्ट हो गई हो। इसका मतलब कि जो यंग वंस है have their chittering and making noise, वो अपनी मदर को देखते ही, जो मदर बर्ड को देखते ही वो चिटरिंग और शोरगुल करने लगते हैं। By feeding her young ones she has added fuel to the machine. और वो अपने यंग वंस को, यानी जो बेबी बर्ड है उनको वो फीड करके, उनको दाना खिला के उस मशीन में वो एक तरह से जो मशीन अभी तक इनएक्टिव थी, जो मशीन अभी तक साइलेंट थी, जो अभी तक स्टिल थी, उसमें वो फ्यूल डाल देती है। As a result the chicks now have the energy to be active and make noise. और जैसे ही वो चिक्स को फ्यूल मिलता है, मतलब उनको अपनी मदर से खाना मिलता है, वो उनमें एनर्जी आ जाती है और वो एक्टिव हो जाते हैं। सो that's why जो पोएट है उसने goldfinch bird, जो मदर goldfinch bird है, उसको engine of her family कहा है। द इसका एक और कारण है कि जो पोएट है ये ये फील कराना चाहता है कि how a dead like tree becomes alive because it has given space the bird. एक जो पेड़ जो अभी तक बिल्कुल डेड था, जिसमें कोई मोशन नहीं था, कोई मूवमेंट नहीं था, लेकिन एक बर्ड को स्पेस देने से वहाँ पर लाइफ आ जाती है। And her young ones, bird को एक नेस्ट बनाने की वो जगह देता है, वहाँ पर उसके चिक्स आते हैं और उसके कारण उस पूरे पेड़ पर जैसे कि ज़िंदगी आ गई हो, फिर से वहाँ पर चहचहाना शुरू हो जाता है। The bird have gotten shelter and the tree in return life. एक तरह से बर्ड को वहाँ पर शेल्टर मिल जाता है और ट्री को लाइफ मिल जाती है। So these lines are the most beautiful lines of this poem. इसके आगे हम जो अभी तक हमने पढ़ा, पहले उनके वर्ड मीनिंग्स को एक बार रिवाइज करेंगे और फर्स्ट स्टेंजा और सेकंड स्टेंजा की जहाँ तक हमने लाइंस को पढ़ा है उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे।
एक बार फिर से मीनिंग्स को समझ लेते हैं। ट्विचिंग, ट्विचिंग का मतलब a small voluntary movement of the body, यानी बॉडी का एक movement. Chirrup, sound made by the birds. Startlement, startlement का मतलब अचानक से। अमेजमेंट, आश्चर्य। स्लीक, स्लीक का मतलब स्मूथ, चिकना। एब्रप्ट, एब्रप्ट यानी सडनली। चिटरिंग, चिटरिंग यानी जो बेबी बर्ड्स होती हैं उनके द्वारा जो आवाज़, चींची की आवाज़ निकाली जाती है, that is chittering. थोड़े से और मीनिंग देखते हैं सेकंड स्टेंजा के। ट्रेमर, ट्रेमर यानी शेकिंग यानी हिलना। Trilling, to sing a series of quickly repeated high notes, जोर जोर से गाना यानी चिड़िया की आवाज़ के लिए आया है। Trembles and thrills, shake violently, जोर जोर से हिलना। The engine of her family, engine of her family किसके लिए आया है? The goldfinch bird के लिए। What happened when the goldfinch came to the laburnum tree? जब goldfinch bird लेबर्नम ट्री पर आती है तब क्या होता है? There was sound, activity and movement. When the bird came there was plenty of chirping. Goldfinch bird के आने के पहले there was everywhere silence, लेकिन जैसे ही वो आती है तो वहाँ पर साउंड, एक्टिविटी और मूवमेंट शुरू हो जाता है। She went in to feed her chicks and the whole tree seemed to vibrate with the fluttering of wings and the shrill sound of her chicks. पूरे के पूरे पेड़ पर उनके, उसके जो चिक्स हैं, उन, जो बच्चे हैं, जो बेबी बर्ड्स हैं, उनके विंग्स की फ्लटरिंग, फड़फड़ाने की आवाज़ आने लगती है और उनके चींची करने की तेज आवाज़ आने लगती है। How is the tree transform during the bird's visit? जब बर्ड आती है तो पेड़ कैसे बदल जाता है? The tree is silent, still and empty before and after the bird's visit. अभी हम लोग ये जान चुके हैं कि गोल्ड फिंच के आने के पहले ट्री कैसा था, लेकिन when the bird comes, जैसे ही बर्ड आती है, there is sound of chirping, fluttering of wings and the whole tree comes alive. तो जैसे ही बर्ड आती है तो वहाँ पर उसके जो चिक्स हैं उनकी चींची की आवाज़ें आने लगती हैं, विंग्स के फ्लटर करने की, फड़फड़ाने की आवाज़ें आने लगती हैं और सारा जो, अ, ट्री है वो ऐसा लगता है मानो वो सजीव हो गया हो, वहाँ पर जैसे कि, अ, सब कुछ बदल गया हो, उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है।
एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, why is the image of the engine evoked by the poet? कि पोएट ने जो goldfinch bird है उसको इंजन की इमेज क्यों दी? The poet evokes the image of the engine as it is the source of energy for a machine. क्योंकि जो goldfinch bird है वो मशीन के लिए एनर्जी का सोर्स है। मशीन क्या है? जो उनके चिक्स हैं, जैसे ही वो उनको फीड यानी उनको दाना देती है वो अपनी chittering शुरू कर देते हैं। The poet compares the bird with an engine as she is the source of energy for the machine, that is the nest where the chicks are resting. In the poem Laburnum Top, what is the bird's movement compared to? Laburnum Top, जिसमें कि अभी हमने सेकंड स्टेंजा पढ़ा, तो बर्ड के मूवमेंट को किससे कंपेयर किया है? The bird's movement has been compared to that of a lizard. Lizard यानी छिपकली से उसके मूवमेंट को कंपेयर किया गया। Her movement is smooth and clean like a lizard's. बिल्कुल स्मूथली, बहुत ही बिना किसी को पता चले वो जो लेबनम ट्री है उसकी थिकनेस में बर्ड चली जाती है। The laburnum top poem का फर्स्ट स्टेंजा जहाँ पर एक ग्लूमी एटमॉस्फेयर क्रिएट करता है, चारों तरफ एक डेथ लाइक एटमॉस्फेयर है, लेकिन सेकंड स्टेंजा उस पूरे एटमॉस्फेयर को ट्रांसफॉर्म कर देता है, पूरा चेंज कर देता है। एक goldfinch bird आकर वहाँ पर पूरे वातावरण को, पूरे एटमॉस्फेयर को म्यूजिकल कर देती है और पूरा ट्री भी, पोएट ने अलग-अलग वर्ड्स के द्वारा ये बताया है कि वो ट्री भी बहुत खुश हो जाता है और जैसे कि the whole tree trembles and thrills, ये वर्ड बतलाता है कि now the जो एटमॉस्फेयर है वो कैसा है, बहुत ही हैप्पी हो गया है। जो mood of the poem is now change. ये पोएम का फर्स्ट पार्ट था जिसमें कि साउंड को शो करने वाले वर्ड्स थे, जैसे कि twitching, chirrup, machine starts up, chitterings, और वहीं गोल्डफिंच के लिए एडजेक्टिव्स का भी यूज़ किया गया, स्लीक, अलर्ट, एब्रप्ट, और बहुत सारे ऐसे वर्ड्स भी आए जो कि मूवमेंट शो कर रहे थे, जैसे कि machine starts up, tremor of wings, trillings, tremble and thrills. तो बच्चों, इस पोएम को आप इतना ही बहुत ध्यान से पढ़ें, क्योंकि अभी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें बताने के लिए हैं जो कि वीडियो के, इस पोएम के जो नेक्स्ट वीडियो में यानी जो पार्ट टू होगा उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। जब तक आप इसको याद करें और पढ़ें।